किसानों ने और CITU के सभी संगठनों को मिलकर समस्याओं व वरिष्ठ रूप से किसान विरोधी बिलों का वापसी लेने के लिए पैदल मार्च करते हुए काफ़ी किसान, मजदूर, रेवाड़ी पटरी यूनियन, चौकीदार यूनियन, आशा वर्कर, मिड डे मील व अन्य मनिस्टर राव इंदरजीत के आवास का घेराव किया, जिसमें राव चौक अनिश्चित धरने पंडाल से लेकर पूरा हुजूम राव इंदरजीत के आवास के लिए पैदल मार्च करते हुए चला। वैसे आवास से कुछ दूर रोक दिया गया था तो सभी रोड पर बैठ गए। फिर नायब तहसीलदार गुरुग्राम को ज्ञापन सौंपा और आशा दिलाई कि हम आपकी मांगों को सरकार तक पहुंचाएंगे, जिसमें CITU के रेवाड़ी के नेता राव राज सिंह, CITU के उपाध्यक्ष सतवीर सिंह जी, चौधरी संतोष सिंह वकील अध्यक्ष संयुक्त किसान मोर्चा गुड़गांव, जनवादी महिला यूनियन से उषा सरोजी, मेवात चौकीदार यूनियन के अनिल काटपुरी, जे भगवान, CITU के राज्य सचिव अरशद वकील, किसान कार्यकर्ता मेवात, रोहतास प्रधान चौकीदार पुन्हाना ने आदि अनेक भवन निर्माण कर्मचारी, CIUT, Rewari पटरी यूनियन, आशा वर्कर, मिड डे मील, सफाई कर्मचारी आदि अनेक संगठनों ने भाग लिया। चलिए हम आपको सुनाते हैं कि CITU और किसानों का क्या कहना है। अगर आपने DTV news channel को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त।
सर, आप यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं तो आप किस पर्पस के लिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं?
आज पूरे देश भर में CITU ने पिछले एक महीने से जो किसानों का 80 दिन से आंदोलन चला उसके समर्थन में देशव्यापी अभियान चलाते हुए, राज्यव्यापी अभियान चलाते हुए, जिलावार अभियान चलाते हुए आज हम घेराबंदी करते हुए राव इंद्रजीत जो केंद्रीय मंत्री हैं, यहाँ के सांसद है गुड़गांव रिवाड़ी मेवात के, उनका घेराबंदी करने आए हैं। आज पुलिस प्रशासन ने हमें यहाँ रोक लिया और उनके नाम एक ज्ञापन दिया है और हम खुले रूप से किसान विरोधी जो काले कानून है उनको वापस लेने, मजदूर विरोधी जो काले कोड है उनको वापस लेने और बिजली बिल 2020 को वापस लेने के साथ साथ जो मजदूरों के पेंडिंग इशू हैं, चाहे वो मिनिमम 24,000 करने का है, कच्चे कर्मचारी को पक्का करने का है, ठेकेदारी पर रोक लगाने का है, स्थायी पदों में स्थायी भर्ती का है, वो चाहे निजीकरण का है, इन तमाम मुद्दों को लेके आज हम यहाँ प्रदर्शन करने आए।
सवाल खड़ा होता है कि आप किसान हैं या नहीं हैं, या किसान के रूप में आप एक मुखौटा हैं या आंदोलनकारी के रूप में आए हैं, आप आंदोलनजीवी हैं, परजीवी हैं, या किसान हैं या मजदूर हैं, सच में आप हैं कौन, आप हमें बताइए।
हम हरियाणा के हिसार जिले के सौर के गांव में किसान परिवार में पैदा हुए।
मेरे पिताजी एक किसान हैं और मैं भी एक किसान का बेटा हूं, लेकिन मैं एक फैक्ट्री में काम करते हुए, मजदूरी करते हुए ट्रेड यूनियन में आया और हमने ट्रेड यूनियन में आने के बाद संघर्ष के विचार को समझा। संघर्ष ही जीवन है, तमाम इतिहास बोलता है, इसलिए संघर्ष ही जीवन है। वो लोग हैं खूनजीवी, हम हैं संघर्ष के आगे बढ़ाने वाले लोग। आज़ादी का संघर्ष से लेके आज तक का ये संघर्षों का इतिहास है जिसने देश को बचाया है।
क्या सर, आपका नाम क्या है?
चौधरी संतोख सिंह, अध्यक्ष, संयुक्त किसान मोर्चा गुरुग्राम।
सर, आप यहाँ पर आज जो इकट्ठा हुए थे, आप किन मांगों को लेकर इकट्ठा हुए थे और आपकी लड़ाई कब तक चलती रहेगी?
आज जो ये प्रदर्शन हुआ है, ये सरकार ने जो 3 काले कानून बनाए हैं, जनता पर ज़बरदस्ती थोपते हैं, उनके खिलाफ तथा 4 लेबर कोड्स बनाए हैं मजदूरों के खिलाफ, उनके खिलाफ ये प्रदर्शन किया गया है। और सरकार को ज्ञापन सौंपा गया है कि ये जो काले कानून है इनको रद्द कर दे, वरना जनता सरकार को रद्द कर देगी।
जी सर, तो आप सर जैसे इस कानून को रद्द कराने के लिए किस हद तक जाने के लिए आप अपनी तैयारी करे बैठे हैं, आपकी मंशा क्या है, आप कब तक लड़ते रहेंगे, कब तक इस लड़ाई में जारी रहेंगे?
आज किसान आंदोलन का 80वां दिन है और गुरुग्राम में आज जो अनिश्चितकालीन धरना है उसका 49वां दिन है। जब तक सरकार तीनों काले कानूनों को रद्द नहीं कर देगी, लेबर कोड्स को रद्द नहीं कर देगी, तब तक आंदोलन जारी रहेगा।
ठीक है जी, धन्यवाद। राज सिंह जी, आप यहाँ इकट्ठा हुए हैं, आप पहले तो ये बताइए कि आप यहाँ किस हैसियत से, किस पद से, आपके मजदूरों के किस पद से आए हैं?
ऐसा है, मैं जिला रेवाड़ी CITU का सह संयोजक हूँ और जो आज पूरे देश में जो श्रम कानून, जो 44 श्रम कानून थे वो ख़त्म कर दिए सरकार ने, केंद्र सरकार ने, और जो 4 कोडों में बदल दिया।
जी।
और इसके साथ साथ मजदूरों की कोई सुनवाई नहीं, उद्योग को पूरा तरह से उजाड़ दिया गया है। इस उद्योगों के बचाव के लिए, मजदूरों के बचाव के लिए और श्रम कानूनों के बचाव के लिए, और जो कृषि कानून जो ख़त्म करके जो 3 कोड जो काले कानून जो पास किए गए हैं, उनके विरोध में देश की जनता, मजदूरों को और किसानों को बचाने के लिए आज जो है पूरे देश के आह्वान के ऊपर और जो है हम जो है चल के आए हैं यहाँ पर और राव इंद्रजीत का घेराव करने के लिए। राव इंद्रजीत के घेराव में जो है राव साहब जो है पहले से ही बात सुन करके और अपने यहाँ से चले गए हैं। और ऐसी सूरत में जो है हम ये कहते हैं कि राव साहब आप हमारे इलाके के
आपको सरकार की तरफ से, आपको मंत्री की तरफ से, आप जिनका घेराव करने के लिए आए थे उनकी तरफ से क्या आश्वासन मिला है और आप उस आश्वासन को लेकर किस तरह से खुशी होकर जाओगे या दुखी मन से जाओगे?
नहीं, ऐसा खुशी होने की तो कोई बात नहीं है। ज्ञापन तो तहसीलदार साहब ने लिया है और तहसीलदार साहब ने यही आश्वासन दिया है कि ज्ञापन को मैं डीसी साहब के मार्फत जो है ये सांसद साहब को जो है पहुंचाऊंगा और हम जो उनको बात करेंगे भाई यही मांगे हैं, जो भी मांग मुद्दे हैं उनको ये दिखाए जाएंगे।
और अगर यानी ये मांग मुद्दे आगे अगर सरकार ने इसमें तब्दीली नहीं की तो इसके लिए आगे भी आंदोलन CITU करेगी और जिसमें मजदूर और किसान दोनों साथ मिलकर लड़ेंगे।
आप मजदूर और किसान की लड़ाई लड़ रहे हैं, सरकार तरह तरह से इनको बदनाम कर रही है या नहीं कर रही है तो अपने हिसाब से आपको सही सच्चा कह रही है। आप सचमुच में किसान या मजदूर ही हैं या मजदूरों को बरगला कर आप उनसे विचलित कर रहे हैं उनको, या आप अच्छी लड़ाई लड़ रहे हैं?
देखो भाई, ऐसी बात है, जो सरकार के लोग ये कह रहे हैं मजदूर और किसान नहीं है, वाकई में ही असलियत में वो खुद मजदूर और किसान के घर से नहीं है, उनका मजदूर और किसान घर से वास्ता ही नहीं है। हम तो यहाँ मजदूर किसान है, मेरा गांव लोकरी पड़ता है कि एक छोटे किसान का बेटा हूँ, मजदूर हूँ, मजदूर का प्रतिनिधित्व करता हूँ। और प्रतिनिधित्व करने के साथ में यहाँ भी जो बीजेपी के जो सक्रिय जो ऊपर के कार्यकर्ता हैं उनका कोई वास्ता नहीं है, वो तो व्यापारी हैं, वो तो सेठ है, पूंजीपति हैं, उनका वास्ता ही कृषि से और मजदूरों से नहीं, तो वो हमें तो ऐसा कहेंगे ही, उसकी गलती नहीं है, उनका कहने का ये फ़र्ज भी है हमारा। हम जो मजदूर के बेटे हैं, किसान के बेटे हैं, तो हम जो है इसमें कोई बनावटी और दिखावटी बात नहीं है हमारी।